9 जनवरी को हिंगनघाट शहर के इंदिरा गांधी वार्ड में पानी टंकी के पास मामा भांजे में मामूली विवाद हुआ, जो विवाद मारपीट में बदल गया। इस बीच भांजे ने बाइक से गिरकर घायल होने की झूठी सूचना दी और मामा को उपचार के लिए शहर के उपजिला अस्पताल में भर्ती कराया था। हालांकि घायल मामा की हालत गंभीर थी और उन्हें आगे के इलाज के लिए सेवाग्राम अस्पताल में भर्ती कराया गया था। इस स्थान पर भी भांजे ने झूठी जानकारी देकर उन्हें गुमराह किया था। सेवाग्राम में उनकी हालत गंभीर होने के कारण उन्हें आगे के इलाज के लिए nagpur के एम्स अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया। इलाज के दौरान भर्ती किए गए प्रकाश मसराम की दो दिन बाद तेरह जनवरी को इलाज के दौरान मौत हो गई। हालांकि भांजे खुशाल राजू तुमड़ाम ने मारपीट में ईंट फेंकने की बात किसी को नहीं बताई थी। भांजे खुशाल ने मामा प्रकाश के सिर पर ईंट मार दी तो मृतक प्रकाश के बेटे ने घटना देख ली थी, लेकिन खुशाल राजू तुमड़ाम ने घटना को किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी दी थी, इसलिए लड़की ने घटना के बारे में किसी को नहीं बताया। अंततः बालक ने घटना अपनी मां को बताई। इस समय मृतक की पत्नी कांताबाई प्रकाश मसराम ने हिंगनघाट पुलिस स्टेशन में इस संबंध में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने खुशाल राजू तुमड़ाम के खिलाफ मामला दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। घटना की गंभीरता को देखते हुए अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक डॉक्टर सागर कवड़े ने घटनास्थल पर जाकर निरीक्षण किया और विभागीय पुलिस अधिकारी रोशन पंडित के निर्देशन में पुलिस निरीक्षक मारुति मुलुक के मार्गदर्शन में पीएसआई मिश्रा, हिंगनघाट डीपी प्रमुख प्रवीण देशमुख और टीम ने कार्रवाई की और पुलिस आगे की जांच कर रही है। INBCN NEWS के लिए हिंगनघाट से रवि येनुरकर की रिपोर्ट।